Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one में Teaching Aptitude में हम लोगों ने ऑलरेडी ऑनलाइन टीचिंग मेथड्स को पढ़ा है। सो ऑनलाइन टीचिंग मेथड का एक सबसे Important topic है SWAYAM पोर्टल, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा Important होता है। SWAYAM पोर्टल क्या होता है, कब बनाया गया, किसने लॉन्च किया और क्या इसके बेनिफिट्स हैं, क्या बेनिफिट इससे स्टूडेंट्स को मिल सकता है, ये सभी चीज़ें आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। तो आपको जो भी बातें मैं बताऊंगी ये आपने नोट ज़रूर करना है, क्योंकि इस टॉपिक में से एग्जामिनेशन में गारंटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
Paper 1 के बेस्ट Preparation के लिए कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूं, जहां पर आपको एग्जामिनेशन तक डेली लाइव लेक्चर्स के साथ 100% syllabus कवर करवाने की मैं गारंटी देती हूं। साथ ही students topic wise practice MCQs and PYQs भी आपको मिलेंगे, ताकि आपको पता चलता रहे कि जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो उसमें से आज तक कैसे क्वेश्चंस आए हैं एंड अपकमिंग एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। फाइनल रिवीजन के लिए mock test and 5000 plus MCQ question bank है, जिसके बाहर से कुछ भी एग्जामिनेशन में कभी भी नहीं पूछा जा सकता। बच्चों को नोट्स बनाने में बहुत ज्यादा समय लगता है, लेकिन इस कोर्स में आप लोगों को हम PDF फॉर्मेट में फुल syllabus नोट्स देते हैं, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा Important है। एंड न्यू बैच भी हमारा मंडे से स्टार्ट होने वाला है, तो आप सभी स्टूडेंट्स इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इससे पहले फ्री वीडियोज और मॉक टेस्ट को जरूर देखना, जो कि आपको Global Online app पे मिलेगा। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम। जैसे ही आप कोर्स पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको इसकी ड्यूरेशन दिख जाएगी। एग्जामिनेशन तक आप लोगों के लिए ये कोर्स वैलिड रहेगा। कंटेंट पर जाते ही आप देख सकते हो फ्री वीडियोस हैं, कंप्लीट मेरा कोर्स है जिसमें आपको मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ्स मिल जाएंगे, टेस्ट मिल जाएंगे एंड वीडियो लेक्चर्स है, जिसके अलावा ना आपको कोई एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट या ना एक्स्ट्रा कोई बुक खरीदने की जरूरत है। तो ये बहुत Important कोर्स है, एग्जाम ओरिएंटेड Preparation में आपको मदद करेगा। एंड Paper 1 में आपको फर्स्ट attempt में 100 में से 80 प्लस स्कोर करने में भी यही कोर्स मदद कर सकता है। तो आप सभी स्टूडेंट्स गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए।
लेक्चर नंबर 6 याद होगा तो आपको पता होगा कि वहां पे हमने डिस्कस किया था मेथड्स ऑफ टीचिंग। उसमें हमने देखा था teacher centred, learner centred method, offline and online methods. So online method का ही एक टाइप है स्वयं। तीन टाइप्स होते हैं, मैंने बताया था, स्वयं, स्वयं प्रभा एंड मूक। तो आज की इस वीडियो में हम ये मोस्ट Important जो टॉपिक है स्वयं, इसको डिटेल में देखेंगे। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज का टॉपिक है स्वयं, जो कि एक ऑनलाइन लर्निंग पोर्टल है। तो सबसे पहले स्वयं एक फ्री ऑनलाइन एजुकेशन है। यहाँ पे कोई भी स्टूडेंट बिल्कुल फ्री में क्लासेस अटेंड कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री में पढ़ाई कर सकते हैं। एंड स्वयं का जो टैग लाइन है वो है शिक्षित भारत उन्नत भारत, यानी कि अगर शिक्षित, अगर एजुकेटेड इंडिया होगा तभी इंडिया डेवलपमेंट, इंडिया डेवलपमेंट की ओर भी बढ़ सकता है। इस तरह से हम इसको बोल सकते हैं। तो शिक्षित भारत उन्नत भारत, ये चीज आपको याद रखनी है। नेक्स्ट पोर्टल होगा हमारा स्वयं प्रभा एंड नेक्स्ट है मूक, जो कि एक वर्टिकल ही है स्वयं का। तो आप लोग स्वयं को अच्छे से जरूर समझिएगा। अगर स्वयं समझ आ गया तो उसी पे हम फिर मूक पे जाएंगे नेक्स्ट वीडियो में।
एक क्वेश्चन तो यहाँ से बन सकता है कि स्वयं की टैगलाइन क्या है, शिक्षित भारत उन्नत भारत। एंड दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि स्वयं की फुल फॉर्म क्या है। तो SWAYAM stands for study webs of active learning for young aspiring minds. ये आपको एज इट इज याद रखनी है, बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, क्योंकि ऑप्शंस ऐसे होते हैं कि स्टूडेंट्स वहां पे कंफ्यूज हो जाते हैं। Study webs of active learning for young aspiring minds, यानी कि एक स्टडी का वेब है, वेब को हम बोल सकते हैं जाल, यानी कि जैसे हम बोलते हैं ना इंटरनेट, वही चीज है ये, ठीक है। तो ये एक ऐसा इंटरनेट से रिलेटेड वेब बनाया गया है जिसके थ्रू यंग स्टूडेंट्स जो है, यंग एस्पायरिंग माइंड्स जो है, वो एक्टिवली लर्निंग कर सकते हैं, राइट। सो इसको याद रखना है। दूसरी चीज यहाँ पे ये है कि स्वयं को बनाने के पीछे मेन कारण क्या है, किस पे ये डिपेंड करता है। तो SWAYAM पोर्टल के थ्री कार्डिनल प्रिंसिपल्स होते हैं, यानी कि तीन मुख्य सिद्धांतों पर स्वयं हमेशा काम करता है। पहला सिद्धांत है एक्सेस, यानी कि पहुंच। स्वयं एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि आप चाहे किसी भी छोटे से गांव पे रहते हो, किसी बहुत बड़ी सिटी में रहते हो, कहीं भी रहते हो, आप इस पोर्टल को एक्सेस कर सकते हो। ये पोर्टल की पहुंच आप तक है, बस आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, आप लोग वहां पे कहीं पे भी बैठ के SWAYAM पोर्टल पे पढ़ाई कर सकते हो। नेक्स्ट है इक्विटी। इक्विटी का मतलब होता है कि सभी को इक्वल लेवल पे यहाँ पे रखा जाता है। किसी का फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या है, किसी का एजुकेशनल स्टेटस क्या है, ये यहाँ पे अलग नहीं है। हर एक बच्चा इक्वल लेवल पे रखा जाए, ये स्वयं का एक कार्डिनल प्रिंसिपल है। एंड नेक्स्ट है क्वालिटी, यानी कि गुणवत्ता। सो स्वयं में जो भी हमें चीजें मिलती हैं, जो भी हम सीखते हैं, वो बेस्ट क्वालिटी होता है हमेशा, ठीक है। सो ये चीज आपको याद रखनी है। ये three cardinal principles examination point of view से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये है कि स्वयं एक इंडिजिनस है, इंडिजिनस एक पोर्टल है, एक प्लेटफॉर्म है। अब इंडिजिनस का मतलब होता है मेड इन इंडिया। कोई भी चीज अगर अपनी ही कंट्री में बनी हो पूरी तरह से तो उसको इंडिजिनस बोला जाता है, राइट। एंड मूक मैंने बताया कि इसी का एक पार्ट है, इसी का एक हिस्सा है। एंड इसका ये बेनिफिट है कि कोई भी, एनीवन, एनी टाइम, कहीं से भी एंड एनीवेयर, कभी भी, कभी भी, कहीं भी, कोई भी इसको एक्सेस कर सकता है, इसका फायदा उठा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे ये बोला गया है कि किसने इसको डेवलप किया, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। 2021 में जो एग्जाम हुआ था उसमें ये पूछा गया था। तो SWAYAM portal is developed by Ministry of Human Resource Development, that is MHRD, and the All India Council for Technical Education, that is AICTE, with the help of Microsoft.
सो MHRD, AICTE दोनों ने मिलकर इसको बनाया था। इनकी हेल्प किसने की थी? माइक्रोसॉफ्ट ने भी की थी। अब यहाँ पे एक होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको ये देती हूँ कि MHRD जो हम बात कर रहे हैं, अभी इसका न्यू नेम रखा गया है, इसका नाम चेंज कर दिया गया है, तो वो इसका क्या नाम है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। एग्जाम में पूछा जा सकता है हायर एजुकेशन यूनिट के अंदर, ठीक है। सो न्यू नेम क्या है ये आपने मुझे बताना है।
Paper 1 में आप सबको हेल्प करने के लिए एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप में लेकर आई हूं, जिसमें आप सब भी अपने सारे डाउट्स मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा Paper 1 की इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स, PYQs की PDFs भी मैं रेगुलर बेसिस पे आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करती रहूंगी। Ankita Sood paper 1 NET SET preparation नाम से आपको टेलीग्राम पर ये चैनल सर्च करना है एंड जल्दी से इसको ज्वाइन कर लेना है अपनी बेस्ट प्रिपरेशन के लिए।
अब ये जो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ये मैं आपको बता दूं कि 2019 में एग्जाम में पूछा गया था कि SWAYAM पोर्टल इज फॉर, किसके लिए है SWAYAM portal? Promoting high quality education, providing access to high quality education, telecasting high quality educational content free of charge, या फिर बोथ बी एंड सी। अगर आपने ये स्लाइड में मेरी बातें अच्छे से सुनी होंगी तो आपको इसका आंसर जरूर आता होगा। इसका आंसर है option number 4, that is B and C. Improving access, यानी कि सबको हमने अच्छा एक्सेस देना है, हाई क्वालिटी एजुकेशन का एक्सेस सबको देना है। दूसरा ये है कि इसकी हेल्प से टेलीकास्ट किया जा सकता है हाई क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको किसी भी तरह की फीस पे नहीं करनी होती है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें पूछा गया है it's ultimately capable of hosting 2000 courses and 80,000 hours of learning। तो यहाँ पे देखो लगभग 2000 कोर्सेज स्वयं जो है लॉन्च कर चुका है, जिसमें कि स्कूल के बच्चे, under graduate, post graduate, engineering, law and जो भी प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं सारे के सारे इसमें इंक्लूडेड हैं। सो आप लोग भी अगर कोर्स करना चाहते हो स्वयं के अंडर तो आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट जरूर देखिएगा। बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म गवर्नमेंट दे रही है जो कि फ्री में हमें सर्विस देता है। All the course, courses on the platform are interactive, prepared by best teachers in the country and are available free of cost to the students in the country. तो ये इंटरेक्टिव है। इंटरेक्टिव का मतलब होता है टीचर और स्टूडेंट्स आपस में बातचीत कर सकते हैं कमेंट सेशन के थ्रू, या फिर अपने क्वेरीज हमें दे सकते हैं, हमें आंसर उसके मिल जाते हैं, ठीक है। एंड इसमें जो बेस्ट टीचर्स होते हैं, जैसे NITs, IITs के जो टीचर्स होते हैं, वो यहाँ पे पूरा कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं। एंड साथ ही more than 1000 specially chosen faculty and teachers from across the country have participated in preparing these courses. So special teachers यहाँ पे रखे गए थे जिन्होंने कि पूरे के पूरे कोर्सेज प्रिपेयर किए हैं।
अब बात आती है कि स्वयं आखिरकार हमें क्या-क्या चीजें प्रोवाइड कराता है, ठीक है। सो स्वयं हमें, हमें प्रोवाइड कराता है कोर्सेज नाइन्थ क्लास से लेकर के पोस्ट ग्रेजुएशन तक, यानी कि हमारी मास्टर डिग्री तक, नाइन्थ क्लास से लेकर के मास्टर डिग्री तक कोई भी कोर्स हम करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमें स्वयं पे वो मिल सकता है। The courses hosted on Swayam is in four quadrants. तो चार क्वाड्रेंट्स में इन कोर्सेज को रखा गया है। ये क्वाड्रेंट्स का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी एक्सप्लेनेशन मैं आपको आगे बताऊंगी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वाड्रेंट है वीडियो लेक्चर, यानी कि स्वयं जो है हम लोगों को वीडियो लेक्चर के माध्यम से भी हम स्वयं में पढ़ सकते हैं, ये आप देख सकते हो, ठीक है। दूसरा है specially prepared reading material that can be downloaded और प्रिंटेड, यहाँ पे वही चीज लिखी हुई है। नेक्स्ट है self assessment test through test and quizzes, यानी कि हम असेसमेंट भी कर सकते हैं, हम डिफरेंट तरह के टेस्ट भी दे सकते हैं, क्विज भी होते हैं, जिससे कि हम अपने आप को एक्सेस, सॉरी असेस कर सकते हैं, अपना परीक्षण ले सकते हैं। It is an online discussion forum for clearing the doubts. So यहाँ पे एक ऑनलाइन फोरम भी है, अगर मुझे कोई क्वेरी है तो मैं वहां पे अपना डाउट दे दूंगी, उसका सॉल्यूशन मुझे फिर टीचर्स वहां पे दे देते हैं। तो ये चार क्वाड्रेंट्स हमें स्वयं में मिलते हैं। इसके साथ ही कौन-कौन सी कैटेगरी, कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पे इंक्लूड हैं, engineering, science, humanities, management, languages, mathematics, arts, recreation, commerce, general library, education. ठीक है, so courses delivered through Swayam are available free of cost to the learners. अब यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये भी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसको आप लोग अच्छे से देखिएगा। Which among the following is a massive open online course, that is MOOC. मैंने आपको भी बताया। Which among the following is a MOOC created by Ministry of Human Resource Development, Government of India? Pratham, Swayam, future learn या फिर स्वयं प्रभा। तो देखो पहली स्लाइड में जहां पे लोगो थे इन तीनों के, वहीं पे मैंने आपको ये चीज बता दी थी। इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तभी मैं आपको बोलती हूँ कि हमारी वीडियोस में जो भी कंटेंट होता है ये हम सोच समझ के लाते हैं, इसीलिए हर एक चीज को नोट जरूर कीजिएगा। तो राइट आंसर आपको सभी को पता होगा, that is option number two. ठीक है, फोर क्वाड्रेंट्स मैंने आपको बताए थे, जिसमें कि पहले हमने वीडियो लेक्चर की बात की थी। सो, उस क्वाड्रेंट को हम ई ट्यूटोरियल बोलते हैं। ठीक है, एग्जामिनेशन में वो पॉइंट्स भी याद रखने हैं, वीडियो लेक्चर्स और जो मैंने बताए, मेजर फोकस उस पर रहेगा। क्वाड्रेंट वन है ई ट्यूटोरियल, जिसमें कि ऑडियो वीडियो आता है, एनिमेशन, वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन, ये सब आती हैं चीजें। दूसरा है ई कंटेंट, जिसमें कि ई बुक्स मिलती हैं, PDF मिलता है, टेक्स्ट मिलते हैं। सिंपल बोल सकते हैं कि हमें नोट्स मिल रहे हैं, इसमें हमें वीडियो लेक्चर्स मिल रहे हैं। नोट्स किस फॉर्मेट में होते हैं? PDF फॉर्मेट में होते हैं।
थर्ड क्वाड्रेंट है web resources, so related links, ठीक है, जैसे कि कोई टॉपिक अगर मैं मान लीजिए कि अपने पोस्ट ग्रेजुएशन का, अपने एमसीए का मैं कोई टॉपिक अगर पढ़ रही हूँ तो उससे रिलेटेड PDF मुझे मिल गई स्वयं पे, ठीक है, लेकिन उसी से रिलेटेड लिंक्स भी वहां पे मिलेंगे, विकिपीडिया के लिंक्स भी वहां पे मिलेंगे, ताकि ज्यादा इंफॉर्मेशन हम देखना चाहें तो हम वहां पे देख सकते हैं, ठीक है। इसमें बुक्स हैं जिसमें ई बुक्स भी हैं, रिसर्च पेपर्स हैं, जर्नल्स हैं, तो आप, आप लोग इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। नाइन्थ से पोस्ट ग्रेजुएशन के बीच में अगर आप, आप लोग हो किसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में बाय चांस आपको कहीं से समझ नहीं आ रहा तो आप स्वयं पे जाके उसको जरूर देख सकते हो। एंड नेक्स्ट है सेल्फ असेसमेंट, जैसे कि मैंने बताया कि शॉर्ट टेस्ट होते हैं, शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस होते हैं, क्विज होती हैं, पजल्स होते हैं, जिससे कि आप देख सकते हो कि आपको कितनी चीजें समझ आई हैं एंड ये एक्चुअल में कितने पानी में आप अभी तक हो। तो जरूर इन चीजों को नोट कीजिए। इसी के साथ नेशनल कोऑर्डिनेटर्स होते हैं स्वयं के, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब क्या है, देखो जैसे कि हमने आपको बताया कि स्वयं में हमारे पास इंजीनियरिंग सब्जेक्ट है, लैंग्वेज सब्जेक्ट है, साइंस है, मैथमेटिक्स है, ठीक है, कंप्यूटर्स है, इस तरह के मल्टीपल सब्जेक्ट के कोर्सेज यहाँ पे आपको मिल सकते हैं। तो हर एक सब्जेक्ट, जैसे कि अगर हम साइंस की बात करें तो इंडियन इंस्टीट्यूशन ऑफ मैनेजमेंट हो गया या साइंस हो गया, वो इसको हैंडल करते हैं, ठीक है। सो स्कूल एजुकेशन है उनको एनसीईआरटी हैंडल करता है। तो ये है सारे कोऑर्डिनेटर्स। सो नाइन कोऑर्डिनेटर्स हैं जिनकी हेल्प से स्वयं काम करता है। तो पहला है AICTE, यानी कि All India Council for Technical Education. So जितने भी टेक्निकल कोर्सेज हैं उन सब का कोर्स बनाना, उन सबको पढ़ाना, उन सब का पूरा हैंडल करना AICTE के अंडर है। इंजीनियरिंग से रिलेटेड जितने भी कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल हैं उनको हैंडल करता है नेप्टल, यानी कि National Programme on Technology Enhanced Learning. Post graduation subject है अगर आपका कोई भी तो उसको हैंडल करता है UGC. Under graduate CEC, that is Consortium for Educational Communication. School level पे एनसीईआरटी। एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि स्वयं के अंदर अगर स्कूल एजुकेशन की हम बात करें तो उसके लिए कौन सा नेशनल कोऑर्डिनेटर रिस्पॉन्सिबल होता है, तो आपको आंसर आना चाहिए एनसीईआरटी, ठीक है। सो इजी है इनको याद रखना, आप देख सकते हो। एनआईओएस स्कूल एजुकेशन के लिए है ये भी। इग्नू है, ये भी स्कूल स्टूडेंट्स के लिए है, जनरली ये जो डिस्टेंस एजुकेशन होती है उस पर फोकस करता है। आईआईएमबी जितने भी मैनेजमेंट स्टडीज है, मैनेजमेंट स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट है NITTTR, ये है National Institute of Technical Teacher Training and Research. जो भी टीचर ट्रेनिंग से रिलेटेड कोर्सेज होते हैं स्वयं में, अगर टीचर ट्रेनिंग से रिलेटेड कोर्सेज, जैसे कि अगर आप बीएड कर रहे हो या फिर कोई और टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपने एडमिशन लिया है, तो उसको रिस्पॉन्सिबल, उसको मैनेज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है NITTTR, ठीक है। सो ये नाइन कोऑर्डिनेटर्स हैं, फोर क्वाड्रेंट्स हैं एंड थ्री उसके कार्डिनल प्रिंसिपल्स हैं, ये आपने नोट करना है।
सो आई होप स्टूडेंट्स आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है। अगर कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो कमेंट कीजिएगा मुझे। एंड अगर ये वीडियो पसंद आई है एंड इसी तरह से आप चाहते हो कि मैं आपके लिए हिंदी इंग्लिश में सारा कंटेंट लेकर आऊं, कंप्लीट Paper 1 आपके लिए लेकर आऊं, तो मुझे लाइक जरूर कीजिएगा एंड कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। So thank you.